नमस्कार साथ यहों, Spreading Value Investing में आपका हिरदय से बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजेगा और All पर क्लिक कर दिया है क्योंकि दोस्तों मैं समय समय पर trending stocks उपर analysis लेकर आता रहता हूँ और अभी Almost दोस्तों आप previous वीडियो उठा कर देख लो latest वीडियो देखो या फिर पुरानी वीडियो देख लो तो Almost दोस्तों आप पाएंगे कि सभी जो analysis है वो कहीं न कहीं आपको यहां सही होता वह नजर आएगा और multi bagger returns दोस्तों analysis जो analysis किये हैं वो stocks अभी दे रहे हैं ठीक है और short period में दे रहे हैं बट अगें यह कहना चाहूँगा कि कोई buy sale recommendation नहीं रहता है ठीक है हलाकि यह analysis का फायदा उठाके अपने research में use कर सकते हैं ठीक है तो दोस्तों यहां पर previous video आप दिखेंगे तो मैंने तीन stock बताया था ठीक है यहां पर जो कि budget special stocks था ठीक है तो वो तीन stocks दोस्तों यहां पर अभी आप तीनों stock उठा लो तो उनमें 2 stock दोस्तों अच्छा perform किया है आज ठीक है और आने वले समय में भी और अच्छा perform कर सकता है और यहां एक stock दोस्तों जो NHPC है इसके बारे में दोस्तों मैंने इसमें cover किया था यह stock दोस्तों आज तो थोड़ा सा इसमें profit booking देखने को मिला है लेकिन यह दोस्तों budget तक यह भी perform आपको करते हुए देखने को मिलेगा और यह तीनों ही stock दोस्तों मैंने पहले से cover करके रखा है और वहां से आप उठा कर देख लो तो सभी stock दोस्तों आपको 10% 15% ऐसे दोस्तों ऊपर की और आपको return बनाके अभी दे चुके हैं ठीक है और यह तेजी लगातार चलती रहेगी तो इसी वज़ाए से दोस्तों ऐसे analysis का लाव आप भी ले पाओ और free में ले पाओ तो इसके लिए channel को अभी subscribe कर लीजे क्योंकि बाद में वीडियो देखने के बाद आप हो सकता है भूल जाए ठीक है और notification के लिए दोस्तों bell icon जरूर प्रेस करके all पे click कर दीजेगा ठीक है यहाँ पे आपके पास edge रहेगा तभी आप यहाँ पे multipacker returns दोस्तों बना पाओगे ठीक है हलागी कोई buy sale recommendation नहीं है तो चलिए stock के ऊपर चलते हैं आज जो stock चर्चा करने वाले दोस्तों आपको पता होगा कि RBNL दोस्तों यहाँ पे बहुत जादा ऊपर over value हो चुका है और इसका reason दोस्तों है huge order book लगातार order का मिलना दोस्तों तो दोस्तों long term के लिए stock बहुत अच्छा है लेकिन short term के लिए दोस्तों यहाँ पे अभी भी जो investors है वो डर रहे हैं कि क्या अभी इसमें एक profit booking आ सकती है तो दोस्तों यह large cap बन चुका है ठीक है तो दोस्तों जो इस stock पे सही समय पे entry नहीं ले पाए RVNL पे ठीक है तो वो लोग क्या करें तो उनके लिए दोस्तों आज यह video लेकर आए है ठीक है तो दोस्तों यह जो stock है इसके उपर chart के उपर चल के चर्चा करते हैं ठीक है बिना समय को आए तो दोस्तों chart के उपर हम आचुके हैं देख सकते हैं यह भी दोस्तों आप एक PSU stock है ठीक है तो ऐसा बिलकुल मत समझेए कि RVNL PSU है तो यह PSU नहीं यह भी PSU stock है और इसको भी government का full support है और यह भी same same दोस्तों यह जो वहीं काम करता है जो RVNL करता है ठीक है तो दोस्तों आप इसे छोटा भाई नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे है ना तो इस stock को दोस्तों जान लो यह stock दोस्तों अभी 31,000 करोड का इसका market cap है ठीक है तो दोस्तों आपको पता है RVNL जब यहाँ पे था तो अभी यह multiply का return दे कि large cap बन गया तो इसमें potential नहीं हो सकता क्या दोस्तों आप एक कलपना करो क्या आप कोई competitor है ठीक है दो business है दो competitor है सेम product बनाते हैं और market demand सेम है और दोनों का दुकान एक ही जगा है ठीक है तो दोस्तों क्या आप कलपना करो कि क्या एक ही दुकान में सारा profit जाएगा क्या नहीं जाएगा तो इसमें भी जाएगा, है की नहीं, तो यहीं चीज मैं आपको समझाने की कोशिस कर रहा हूँ, ठीक है, और PE भी देखो तो दोस्तों, RVNL से आपको काफी सस्ता मिल रहा है, 34 के आसपास PE देखने को मिल रहा है, यानि कि 20 के आसपास PE अच्छा मना जाता है, और 34 मिल रहा है अभी के समय में, ठीक है, जहां market overvalued है, stocks, RVNL जैसे, वो भी दोस्तों अभी overvalued चल रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर इतना सस्ता PE आपको मिल रहा है, तो यह सोने पर सुहागा की तरह है, ठीक है, stock का नाम जाल लो दोस्तों, IRCON International Limited, यह stock आपने सुना ही होगा, 5D return देखो, तो 2.81% महच, 1 month 24% और max returns देख लो, तो 710%, मतलब stock 2018 का stock है, और मात्र 710% यह बढ़ा है, मतलब बहुत जादा नहीं बढ़ा है, ठीक है, तो इसी वज़ाए से इसमें immense opportunity है दोस्तों, immense opportunity, ठीक है, क्योंकि stock बहुत जादा नहीं बढ़ा, overvalued भी नहीं हुआ है, ठीक है, इस value, मतलब कि जो book value stock का होता है, जिसको intrinsic value भी आप का सकते है, ठीक है, तो यहाँ पे similar to book value होता है, वो similar आप intrinsic value जो होता है, उसके बराबर आप मान सकते हैं, लेकिन pure intrinsic value नहीं का सकते हैं, ठीक है, तो इसे आप देख लिजे, कि PV ratio, price to book value भी दोस्तों, इस stock का बहुत जादा है, ठीक है, price to book value देखेंगे, तो मुझे लगता है, आठ के आसपास होगा, मैं अभी check कर लेता हूँ, ठीक है, तो देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे, जो stock का दोस्तों, यहाँ पे आप business देख लो, क्या है business इसका, ठीक है, इलकोर international commence to business 1976, बहुत पुरानी company, construction company है, ठीक ह देखो, कितनी पुरानी company है, construction company, diversified progressively in 1995, integrated engineering and construction, PSO specializing in large and technological complex infrastructure, ठीक है, तो यह बता ही चुका हूँ, और book value का बाचर्चा हो रहा था, तो book value भी देख लेते हैं दोस्तों, तो देखिए, book value दोस्तों, 62 आपको देखने को मिल रहा है न, तो 62 इसका book value है, और इसका 62 से, यहाँ पर आप इसका current price देखो, तो 337, यानि दोस्तों, 5.5 से लेकर 6 के आसपास इसका price to book value है, यानि book value से 5 से 6 गुना, मातर ये stock मिल रहा है, और यहाँ पर देख सकते हैं, इसी वज़े से मैं इस पर focus करने बोल रहा हूँ, ठीक है, sales यहाँ पर देखें, तो देखिए, sales लगात बढ़ रहा है, 2900 से बढ़ बढ़के 3743 क्रोड पर आ चुका है, ठीक है, और आने वाले quarter results में दोस्तों देखेंगे कि इसका आपको अच्छी खासे यहाँ पर sales होते हुए नजर आए, ठीक है, और यहाँ पर दोस्तों, इसका reserves देख लो, तो reserve भी बहुत ही तगड़ा है, दोस्तों, देख लो, 4000 से बढ़के यहाँ 5683 हो गया, यानि लगभग 5500 क्रोड हो गया, पहले 3000 था, यानि लगभग डबल होने चला, तो यह देख लिया, investors देख लो, दोस्तों, कौन कोनी इसमें invested है, है न, देखो, promoter दोस्तों, सबसे ज़्यादा holding, सबसे अच्छी बात ह ठीक है, 65% FII देखो दोस्तों, यहाँ पे जो FII है, साढ़े 4% के असपास है, ठीक है, थोड़ा सा कम किया है, थोड़ा कम बेसी चलता रहता है न, और यहाँ पे यहाँ पे DII देखो, तो DII भी जो stake है, वो लगभग 2 गुना कर दिया है, दोस्तों, DII ने stake 2 गुना कर दिय किया है, FII भी देखो, तो stake लगभग consistent है, देखो, 4%, 11%, 4.58%, 4.17, लगभग consistent आप कह सकते हैं, और यहाँ पे एक चीज़ देखेंगे, promoter holding फ्रोरा सा decrease किया है, तो दोस्तों, OFS, कोई भी PSU stock में, दोस्तों, OFS आता रहता है, stake sale होता है, company को profitable बनाने के लिए, ठीक है, तो government company PSU stocks में, दोस्तों, यह आम बात है, इसमें कोई चिंता की ऐसी बात मुझे लगती नहीं है, ठीक है, क्योंकि आभी भी 65% stick, government के पास है, ठीक है, promoter के पास है, government promoter, जो भी owner होता है, दोस्तों, company का आप इसे ऐसे समझ लो, ठीक है, especially government का कहना सही नहीं होगा, क्योंकि किस के पास holding है, properly, मैंने चेक नहीं किया, लेकिन यह PSU stock है, तो government control company है, तो हम government ही समझते है, ठीक है, तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख चुके है, stock को, बहुत ही सा अंदार stock है, लेकिन कोई buy sale recommendation या hold ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो analysis अच्छा लगा हो, तो दोस्तों, video को like कर दीजेगा, और channel को subscribe करना, अगर भूल गए हैं, तो दोस्तों, आभी subscribe कर लिजे, और bell icon को press कर दीजे, free content provide करता हूँ, दोस्तों, performance channel का देखी रहे हो, दिन दिन दोस्तों, आपके प्यार और आसिरवाद से, दोस्तों, analysis सही होता जा रहा है, तो आप भी फैदा ले उपाओ, तो इसलिए subscribe कर दीजे, क्योंकि other channels पे आप देखेंगे दोस्तों, तो join button, create कर आके, या फिर member से fees लेकर आपको यही information दिया जा रहा है, ठीक है, तो यह opportunity यहाँ भी आपको free में मिल रहा है, तो क्यों न आप इस channel को subscribe करके आपना प्यार दें, और खुद भी benefit लें, ठीक है, तो अन्तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धनेवाद,